Hi guys, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे Top 100 mcq Questions। आज का हमारा टॉपिक है MS Office। MS Office में ही आता है वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और एक्सेस। इन सभी टॉपिक का mcq क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो पूरा MS Office आपका रिवीजन होने वाला है, क्योंकि जो भी क्वेश्चन इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एग्जाम और Interview में बार-बार पूछे जाते हैं, रिपीट किए जाते हैं, इसीलिए इनके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए। चलिए बिना डिले किए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, to delete the selected text press. किसी भी सिलेक्टेड टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए इनमें से किस की को आप प्रेस करेंगे? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा डी नंबर, डिलीट की। डिलीट की की मदद से आप किसी भी सिलेक्टेड टेक्स्ट को डिलीट कर पाएंगे। सिर्फ टेक्स्ट ही नहीं, अगर आप किसी भी फाइल या फोल्डर को सिलेक्ट करके रखे हैं, डिलीट की प्रेस करेंगे तो वो डिलीट हो जाएगा। तो एग्जाम में कभी-कभी टेक्स्ट के जगह पे फाइल या फोल्डर भी पूछता है, तो बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to print a document press. किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने का शॉर्टकट की क्या होता है, इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है। यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा A number, control plus P. To see the document before the print out is taken use. किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट निकालने से पहले अगर आप ये देखना चाहते हैं कि प्रिंट निकलने के बाद वो कैसा दिखेगा, तो इनमें से किस ऑप्शंस की मदद से आप उसे देख पाएंगे? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा सी नंबर, प्रिंट प्रीव्यू। ये क्वेश्चन आपसे Interview में पूछ सकता है कि इसका क्या बेनिफिट होता है, हम ऐसा क्यों करते हैं। तो प्रिंट प्रीव्यू हम इसलिए देखते हैं, उसमें देखते हैं कि हमारा डॉक्यूमेंट किस तरह का दिख रहा है। अगर आप उसमें कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं तो वहाँ पे कर सकते हैं, उसके बाद हम उसे प्रिंट निकालेंगे। To save a document for the first time option is used. किसी भी डॉक्यूमेंट को फर्स्ट टाइम सेव करने के लिए इनमें से किस ऑप्शंस का हम यूज करते हैं? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, सेव एज। लेकिन फिर अगर आप उसे ओपन करते हैं, उसमें कुछ काम करते हैं, देन उसे फिर से सेव करना चाहते हैं, तब आप सिर्फ सेव का यूज करेंगे। तो फर्स्ट टाइम के लिए सेव एज, सेकेंड टाइम के लिए only save.
Portrait and landscape are, portrait और लैंडस्केप जो हमारे computer सिस्टम में होते हैं वो क्या है, किसके एग्जाम्पल है? तो यहाँ पे हमारा चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, पेज ओरिएंटेशन के ये दोनों एग्जाम्पल है। Which key is use to delete characters to the left of the cursor? Cursor के लेफ्ट साइड से किसी भी करेक्टर को डिलीट करने का शॉर्टकट की क्या होता है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर, बैक स्पेस। लेकिन अगर आपसे पूछता है कि कर्सर के अगर आप राइट साइड से डिलीट करना चाहते हैं तब इनमें से किस की को आप प्रेस करेंगे, तो यहाँ पे तब हमारा करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, डिलीट। तो लेफ्ट साइड से डिलीट करने के लिए बैक स्पेस, राइट साइड से डिलीट करने के लिए ओनली डिलीट की। Microsoft Office is dash software. Microsoft Office जो है इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर है? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। Which is not in M S Word. अगर आप ms word use करते होंगे तो आप बता पाएंगे कि इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारे ms word में नहीं होता है, तो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा D number, magic tool. Dash can not be use to work in M S Office. MS Office में काम करने के लिए इनमें से किस ऑप्शंस का हम यूज नहीं करते हैं, नहीं किया जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा ए नंबर, जॉयस्टिक। इसका यूज हम करते हैं गेम खेलने के लिए, ना कि ms office में काम करने के लिए। Which is not an edition of M S Word. इनमें से कौन सा ms word का एडिशन नहीं है, वर्जन नहीं है? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा D number, M S Word 1020। बाकी जो तीन है ये है, लेकिन लास्ट वाला हमारा ms word का वर्जन नहीं है। What is the blank space outside the printing area on a page? किसी भी पेज के प्रिंटिंग एरिया के अलावा जो ब्लैंक स्पेस होता है उसे क्या कहा जाता है? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा D number, margins. Which of the following is an example of page orientation? अगर आपसे ये पूछता है कि पेज ओरिएंटेशन का इनमें से कौन सा एग्जाम्पल है, तब करेक्ट आंसर हमारा क्या होगा? बी नंबर, लैंडस्केप। यानी कि पेज ओरिएंटेशन के बेसिकली दो ही होते हैं, पहला होता है पोर्ट्रेट और सेकंड होता है landscape. Formatting is performed on, जो फॉर्मेटिंग होता है वो हम किस पे परफॉर्म कर सकते हैं? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, बोथ। टेक्स्ट पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं और किसी भी टेबल पे भी कर सकते हैं।
Which of the following software is used for making resume? अगर आप रिज्यूमे बनाना चाहते हैं तब इनमें से किस सॉफ्टवेयर की मदद से आप उसे बना पाएंगे? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, ms word आपको यूज करना होगा रिज्यूमे बनाने के लिए। Press dash to open the help window in M S Excel. अगर आप एक्सेल पे काम कर रहे हैं, वहाँ हेल्प विंडो ओपन करना चाहते हैं तो इनमें से किस शॉर्टकट की की मदद से आप कर पाएंगे? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा A number, F one. F one function की का यूज ही हम करते हैं हेल्प के लिए। आप सिर्फ ms excel में ही नहीं, computer सिस्टम में कहीं पे भी काम कर रहे हैं, आपको कुछ भी हेल्प चाहिए तो आप एफ वन की प्रेस कीजिए और अपने प्रॉब्लम को रिजोल्व कर सकते हैं। The name of a Word document displays in. Word document जो होता है उसका नेम कहाँ पे डिस्प्ले करता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है हमारा रिबन, टाइटल, स्टेटस बार या लास्ट है हमारा होम टैब। तो करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, टाइटल बार में वर्ड डॉक्यूमेंट का नेम डिस्प्ले करता है। Dash is not a part of M S Word document. इनमें से ms word का कौन सा पार्ट नहीं है? तो करेक्ट आंसर होगा A number, start menu button. ये ms word में नहीं होता है। Each line represents how many letters in word star. Word star में हर एक लाइन कितने लेटर्स को रिप्रेजेंट करते हैं? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा C number, 65। Select all the text in M S Word document by. अगर आप सभी टेक्स्ट को सिलेक्ट करना चाहते हैं ms word में तो किस शॉर्टकट की की मदद से आप करेंगे? तो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा A number, control plus A. इसका यूज ही हम करते हैं सिलेक्ट ऑल के लिए। फिर चाहे आप वर्ड में काम कर रहे हो, एक्सेल में काम कर रहे हो या पावर पॉइंट पे, कहीं पे भी काम कर रहे हो, सिलेक्ट ऑल के लिए हम कंट्रोल ए का ही यूज करते हैं। Which bar shows the current position as per the text goes. इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि कौन सा बार है जो जैसे जैसे हम टेक्स्ट को एंटर करते रहते हैं उसके करंट पोजीशन को शो करता है। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा D number, status bar. MS Word is software of. MS Word जो है वो किसका सॉफ्टवेयर है? तो करेक्ट आंसर होगा डी नंबर, माइक्रोसॉफ्ट। और माइक्रोसॉफ्ट को ही हम शॉर्ट में कहते हैं एम एस। ms word यानी कि Microsoft Word. Which is the word processing software. इनमें से कौन सा वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा B number, MS Word 2007।
The valid format of M S Word is. M S Word का वैलिड फॉर्मेट इनमें से कौन सा है? या फिर एग्जाम में आपसे पूछ सकता है कि ms word का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है। दोनों का मतलब सेम है। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा second number dot D O C. What program is used in M S Word to check the spelling. अगर आप स्पेलिंग चेक करना चाहते हैं ms word में तो इनमें से किस ऑप्शंस का यूज करेंगे? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा D number, spelling and grammar. इसका यूज ही हम करते हैं स्पेलिंग वगैरह चेक करने के लिए। To show the font dialog box press. अगर आप फॉन्ट डायलॉग बॉक्स को देखना चाहते हैं, लाना चाहते हैं, तो इनमें से किस शॉर्टकट की का यूज करेंगे? तो करेक्ट आंसर होगा control plus D. A word gets selected by clicking it. किसी भी टेक्स्ट को या वर्ड को सिलेक्ट करने के लिए आप उसे कितनी बार क्लिक करके कर सकते हैं माउस की मदद से? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, ट्वाइस। यानी कि आप उस वर्ड पे अगर माउस को दो बार क्लिक करते हैं तो वो टेक्स्ट सिलेक्ट हो जाएगा। Which option is not available in Microsoft Office button? Microsoft Office button में इनमें से कौन सा ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है? तो करेक्ट आंसर होगा डी नंबर, बोल्ड। बोल्ड एक फॉन्ट स्टाइल है। बाकी जो तीन है न्यू, सेव और ओपन, ये तीनों ऑप्शंस आपको Microsoft Office बटन में मिल जाएंगे। Centre the selected text, the shortcut key is. किसी भी सिलेक्टेड टेक्स्ट को अगर आप सेंटर में लाना चाहते हैं तो उसका शॉर्टकट की क्या होता है? राइट आंसर होगा second number, control plus E. ये सेंटर करने का शॉर्टकट की है, ये आप ध्यान दीजिएगा, याद रखिएगा। A major step before taking print out of the document is. किसी भी डॉक्यूमेंट का प्रिंट आउट निकालने से पहले मेजर स्टेप क्या होता है, सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप क्या होता है? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा C number, both A and B. यानी कि पहला होता है टू सेव द डॉक्यूमेंट, यानी कि सबसे पहले आपको उसे सेव कर लेना चाहिए। सेकंड होता है to set the paper setting, किस पेपर में निकालना है, उसका मार्जिन कितना होना चाहिए, ये पेपर सेटिंग से आप कर सकते हैं। ये मेजर स्टेप है प्रिंट आउट निकालने से पहले का। Which term is not related with font? इनमें से कौन सा फॉन्ट से रिलेटेड नहीं होता है? फर्स्ट है हमारा font grammar, font colour, font size और लास्ट है फॉन्ट फेस। तो करेक्ट आंसर होगा ए नंबर, फॉन्ट ग्रामर। ये फॉन्ट स्टाइल में नहीं आता है।
What is the smallest width of a column? किसी भी कॉलम का स्मॉलेस्ट यानी कि सबसे कम विड्थ कितना होता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा C number 0.5। You can keep your personal files folders in. आप अपने पर्सनल फाइल्स और फोल्डर्स को computer में कहाँ रख सकते हैं? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा सी नंबर, माई डॉक्यूमेंट्स में। Using print preview is useful when you want to. Print preview use करना सबसे ज़्यादा यूजफुल कब होता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा D number, view how document will appear when printed. जब हम ये देखना चाहते हैं कि प्रिंट आउट निकालने के बाद हमारा डॉक्यूमेंट कैसा दिखेगा, तो प्रिंट प्रीव्यू की मदद से इसे हम पहले ही देख लेते हैं प्रिंट आउट निकालने से। What is the intersection of a column and a row on a worksheet called? जब एक रो और कॉलम मिलते हैं उसे इंटरसेक्शन कहा जाता है, और जो मिल के बॉक्स बनाते हैं उस बॉक्स का क्या नाम होता है एक्सेल में? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा हमारा ए नंबर, सेल कहते हैं उस बॉक्स को जहाँ पे रो और कॉलम मिल के बनता है। To insert a new slide in the current presentation we can use. इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। इस क्वेश्चन को मैंने एक वीडियो में भी बनाया था, लेकिन कई सारे स्टूडेंट को डाउट हुआ था, इसलिए आज हम रिपीट कर रहे हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि आप करंट प्रेजेंटेशन में न्यू स्लाइड इंसर्ट करने के लिए इनमें से किस ऑप्शंस का यूज करेंगे? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा कंट्रोल प्लस एम। इसका हम यूज करते हैं करंट पीपीटी में न्यू स्लाइड ऐड करने के लिए, इंसर्ट करने के लिए। कंट्रोल प्लस एन का यूज हम करते हैं न्यू डॉक्यूमेंट ओपन करने के लिए, ना कि स्लाइड। अब हम उम्मीद करते हैं आपका कोई भी डाउट नहीं होगा। We can enter and edit the text efficiently using. इनमें से किस ऑप्शंस का यूज हम कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट को एंटर और एडिट करने के लिए इजीली? तो हमारा राइट आंसर होगा D number, none of this, इनमें से कोई नहीं है। Why are headers and footers used in the document? यानी कि हेडर्स और फुटर्स हम क्यों यूज करते हैं, इसका यूज करने का बेनिफिट क्या है? ये क्वेश्चन एग्जाम में तो आता ही है, लेकिन Interview में भी पूछता है क्योंकि वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है। तो राइट आंसर यहाँ पे होगा हमारा, हम सीधे बताते हैं D number, to allow page headers and footers to appear on a document when it is printed. यानी कि जो भी हम हेडर लगाते हैं और फुटर लगाते हैं ताकि हम उसे प्रिंट करें तो भी वो दिखे, वहाँ पे रहे।
बेसिकली इसका क्या होता है, हल्का वो अलग कलर में दिखता है, ब्लर कलर में दिखता है, लेकिन वो रहता है, वो पेज का एरिया नहीं लेता। जो हम पेज मार्जिन ऊपर में होते हैं और नीचे में होते हैं, वहाँ पे हेडर और फुटर अप्लाई करते हैं। The primary purpose of a software is to turn data into. किसी भी सॉफ्टवेयर का प्राइमरी पर्पस क्या होता है, किसी भी डेटा को किसमें बदलना, इंफॉर्मेशन में। ये होता है किसी भी सॉफ्टवेयर का प्राइमरी पर्पस, प्राइमरी काम। Edit a document that has been created means, यानी कि किसी भी डॉक्यूमेंट के एडिट करने का मतलब क्या होता है, जो ऑलरेडी क्रिएटेड हो चुका है। तो राइट आंसर होगा हमारा करेक्टिंग इट, उसे हम एडिट कर रहे हैं यानी कि उसमें कुछ करेक्शन कर रहे हैं। What is the file extension of MS Word 2003 document? MS Word 2003 का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है? तो करेक्ट आंसर होगा B number, D O C. In Excel the contents of the active cell are displayed in the, यानी कि एक्सेल में अगर आप काम कर रहे हैं तो एक्टिव सेल का जो कंटेंट होता है वो कहाँ पे डिस्प्ले करता है। पहला है हमारा tool bar, task bar, menu bar और लास्ट है फॉर्मूला बार। करेक्ट आंसर होगा डी नंबर। फॉर्मूला बार में ही हमारा एक्टिव सेल के सारे कंटेंट डिस्प्ले करते हैं, चाहे वो अल्फाबेट हो, नंबर हो या कोई फॉर्मूला हो। Computer language used on the internet is, ऐसा computer लैंग्वेज जो हम इंटरनेट में यूज करते हैं तो वो क्या है? तो करेक्ट आंसर होगा Java, A number. Slides में कंटेन, स्लाइड्स किसे किसे कंटेन करके रख सकते हैं? तो हमारा करेक्ट आंसर होगा D number, all of the above. पहला है हमारा text and graphics only, second है साउंड्स एंड मूवीज ओनली और थर्ड है हमारा text, movies, images, sound only and all other objects. What is Excel? Excel क्या है आपसे ये क्वेश्चन एग्जाम में देगा और एक लाइन छोड़ दिया जाएगा, वहां पे आपको लिखना रहेगा, तभी आपको टू मार्क्स मिलेंगे। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा ए नंबर, स्प्रेडशीट। एक्सेल एक स्प्रेडशीट है। The operation of combining two cells into a single cell in Excel is referred to as. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Interview में आपसे पूछेगा ही पूछेगा। क्वेश्चन ये कह रहा है कि ऐसा कौन सा ऑपरेशन है जो दो सेल को एक सेल में कंबाइन करता है, उसे क्या कहा जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, मर्ज सेल्स। और इस सेल के अंदर में आप अगर कुछ भी टाइप करते हैं, लिखते हैं, तो बीचों बीच में यानी कि सेंटर में दिखेगा। ये भी आप ध्यान दीजिएगा, पूछ सकता है आपसे।
What is the minimum number of rows and columns that a Word table can have? MS Word table में मिनिमम नंबर ऑफ रोज और कॉलम कितने हो सकते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा हमारा B number, one row and one column होता है minimum. Maximum number of rows और कॉलम कितने हो सकते हैं वर्ड टेबल में, ये आप बताएंगे कमेंट में लिख के। Which of the following section does not exist in a slide layout? इनमें से कौन सा सेक्शन है जो स्लाइड लेआउट में आपको नहीं मिलेगा? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा हमारा ए नंबर, एनिमेशंस। एनिमेशन का अपना एक सेपरेट टैब होता है, बाकी जो तीन है टाइटल, लिस्ट, चार्ट, ये आपको स्लाइड लेआउट में मिल जाएंगे। To start Microsoft PowerPoint application, Microsoft PowerPoint application को स्टार्ट करने के लिए इनमें से किस ऑप्शंस का आप यूज करेंगे? तो करेक्ट आंसर होगा C number, click start then run आएगा, वहां पे आप टाइप करेंगे power P N T, then enter आप प्रेस करेंगे। फिर से आप इसे समझिए, पावर पॉइंट एप्लीकेशन स्टार्ट करने के लिए आप अपने computer सिस्टम में प्रेस कीजिएगा window, window plus R button, एक बॉक्स ओपन होगा, उसे कहते हैं रन कमांड। वहां पे आप लिखिएगा power P N T, then enter button press कीजिएगा, पावर पॉइंट एप्लीकेशन आपके सामने स्टार्ट हो जाएगा। You click at B to make the text. आप अपने computer सिस्टम में जब बी पे क्लिक करते हैं तो वो टेक्स्ट को क्या करता है, बोल्ड कर देता है, और इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस बी, यानी कि बोल्ड का सिंबल ही होता है बी। तो आप ध्यान दीजिएगा, अगर आप किसी भी टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप उसे सिलेक्ट कीजिएगा, फिर चाहे आप बी पे क्लिक कीजिएगा या कंट्रोल प्लस बी कर दीजिएगा, हमारा टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा। Which of the following align the text both the sides of the margin? Margin के दोनों साइड से किसी भी टेक्स्ट को अलाइन करने के लिए जो होता है तो इनमें से किस ऑप्शंस का हम यूज करते हैं? तो करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, जस्टिफाई कहते हैं उसे, और इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस जे। ये हमारे टेक्स्ट को दोनों साइड से मार्जिन के बराबर कर देता है। You can activate a cell by, किसी भी सेल को एक्टिवेट करने का क्या-क्या तरीका होता है, कैसे आप कर सकते हैं? तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है क्लिक द सेल, क्लिकिंग यानी कि हम उस सेल पे क्लिक करके उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है प्रेस द टैब की, टैब की की मदद से कर सकते हैं। और थर्ड है हमारा एरो की, तो इसकी मदद से भी कर सकते हैं। इसीलिए हमारा राइट आंसर होगा D number, all of the above. इन सभी तरीके से हम अपने सेल को एक्टिवेट कर सकते हैं।
You can use the drag and drop method to. हम अपने computer सिस्टम में ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड का किस लिए यूज करते हैं? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? C number, both A and B, यानी कि कॉपी सेल कंटेंट्स, किसी भी सेल कंटेंट को कॉपी करने के लिए, और सेकंड है मूव सेल कंटेंट्स, उसे मूव करने के लिए हम यूज करते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप मेथड का। Shortcut key for insert hyperlink in a document is, किसी भी डॉक्यूमेंट में हाइपरलिंक इंसर्ट करने का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस के। राइट आंसर होगा B number. What is the overall term for creating, editing, formatting, sorting, retrieving and printing a text document? यानी कि इन सभी का क्या मतलब होता है? तो राइट आंसर होगा word processing. In Word you can change page margins by. MS Word पे अगर आप हैं पेज मार्जिन चेंज करना चाहते हैं तब कैसे करेंगे, किसके द्वारा होगा? तो करेक्ट आंसर होगा B number, dragging the margin boundaries on the ruler. Ruler में जो मार्जिन के बाउंड्री होती है उसे आप ड्रैग करके उस मार्जिन को चेंज कर सकते हैं, जितना आप बढ़ाना चाहते हैं घटाना चाहते हैं अपने हिसाब से। What is filter? Filter क्या होता है? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। इस क्वेश्चन को भी आपसे ऐसे पूछ सकता है, व्हाट इज फिल्टर, एक लाइन छोड़ दिया जाएगा, वहां पे आपको लिखना रहेगा। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा to view and search data. Filter हम इसीलिए करते हैं किसी भी चीज को देखने के लिए, सर्च करने के लिए डेटा को। व्हाट इज सेल? फिर सेल क्या होता है, ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। तो राइट आंसर होगा D number, intersection of a row and column. जहां पे रो और कॉलम मिलते हैं इंटरसेक्शन उसे कहा जाता है और वही सेल होता है। व्हाट इज फंक्शन? फिर फंक्शन क्या है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? प्री डिफाइंड फॉर्मूला को ही हम फंक्शन कहते हैं। एक्सेल का ये क्वेश्चन है। Which tab contains conditional formatting in MS Excel 2010? यानी कि कंडीशनल फॉर्मेटिंग जो होते हैं एक्सेल 2010 में आपको कहाँ पे मिलेगा, किस टैब में मिलेगा? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा इंसर्ट में। Which option is not available in Microsoft Excel 2010? इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो आपको एक्सेल 2010 में नहीं मिलेगा? तो राइट आंसर होगा हमारा सी नंबर, स्लाइड शो। ये ऑप्शन पीपीटी का है, ना कि एक्सेल का है।
Which enables us to send the same letter to different persons. ये ms word का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन Interview में आपसे पूछेगा ही पूछेगा। क्या कह रहा है? Which enables us to send the same letter to different person, यानी कि इनमें से किस ऑप्शंस की मदद से हम सेम लेटर को डिफरेंट डिफरेंट लोगों को भेज सकते हैं। तो राइट आंसर होगा हमारा मेल मर्ज। मेल मर्ज में हम क्या करते हैं, एक लेटर टाइप करते हैं और उसी लेटर को हर एक इंसान को भेजते हैं सिर्फ नाम और एड्रेस चेंज करके। तो ये आप याद रखिएगा, मेल मर्ज का ms word में बहुत ज़्यादा यूज होता है। What is gutter margin? Gutter margin क्या होता है? यहाँ पे चार ऑप्शन से राइट आंसर होगा हमारा D number, margin that is added to the binding side of page when printing. जब हम पेज को प्रिंट करते हैं तो जिस साइड में उसे बाइंडिंग किया जाता है उस एरिया को हम गटर मार्जिन कहते हैं। A word processing would most likely be used to. Word processing software का हमें सबसे ज़्यादा यूज कब करते हैं, कब करना चाहिए? तो राइट आंसर होगा हमारा fourth number, type of biography. Biography वगैरह लिखने के लिए हमें वर्ड प्रोसेसिंग का यूज करना चाहिए। How much space in minimum must be provided between columns. Columns के बीच में मिनिमम कितने स्पेस हम प्रोवाइड कर सकते हैं? तो राइट आंसर होगा हमारा ए नंबर जीरो, और मैक्सिमम आप अपने अनुसार उसे बढ़ा सकते हैं। By default your document prints with. अगर आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना चाहते हैं और कुछ भी सेटिंग आप नहीं करते, सीधे प्रिंट कर देते हैं, तो वो किस फॉर्म में प्रिंट होगा? तो पहला ऑप्शन है हमारा पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन, सेकंड है 1 inch top and bottom margins, C number है 1.25 इंचेस लेफ्ट एंड राइट मार्जिन्स, और लास्ट है हमारा ऑल ऑफ द अबव। यानी कि अगर आप उसे कुछ भी सेटिंग किए बगैर प्रिंट करेंगे तो वो पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन में प्रिंट होगा, टॉप और बॉटम का मार्जिन एक होगा और लेफ्ट और राइट साइड का मार्जिन हमारा 1.25 का होगा। ये क्वेश्चन आप एकदम ध्यान दीजिएगा क्योंकि जब भी हम कुछ भी प्रिंट करते हैं तो उसे अपने अकॉर्डिंग सेट करते हैं। अगर आप सेट नहीं करेंगे तो आपको इसी फॉर्म में वो मिलेगा। What is the default left margin in Word 2003 document? Word 2003 का जो डॉक्यूमेंट होता है उसका डिफॉल्ट लेफ्ट मार्जिन कितना होता है? तो राइट आंसर होगा डी नंबर 1.25।
Pressing F8 key for three time selects. अगर आप F8 की को तीन बार प्रेस करते हैं तो वो किसे सिलेक्ट करेगा? यहाँ पे चार ऑप्शन से word, sentence, paragraph, entire document. Right answer होगा हमारा बी नंबर, एक सेंटेंस को वो सिलेक्ट करेगा अगर आप F8 की को तीन बार प्रेस करते हैं तो। Control plus Z, control plus Z का क्या काम है, किस लिए यूज किया जाता है? तो राइट आंसर होगा हमारा B number, undo the last action. जो भी आपने लास्ट एक्शन परफॉर्म किया है उसे अंडू करने का काम कंट्रोल जेड करता है। कंट्रोल वाई का भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है कंट्रोल जेड के साथ में। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि कंट्रोल प्लस वाई का किस लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पे भी चार ऑप्शन से राइट आंसर होगा हमारा redo the last action. Last action को रीडू करने के लिए हम कंट्रोल प्लस वाई का यूज़ करते हैं। इसे थोड़ा समझिए, अगर आपने कुछ भी लिख के रखा है और वो डिलीट हो जाता है तो आप कंट्रोल प्लस जेड प्रेस करेंगे तो वो आ जाएगा। फिर अगर आप उसे फिर से डिलीट करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस वाई प्रेस कर दीजिए। तो यही कंट्रोल प्लस जेड और वाई का काम है रीडू और अंडू का। What does control plus equal key do? अगर आप अपने computer में control plus equal to press करते हैं तो वो किस एक्शन को परफॉर्म करता है, क्या काम करता है? तो राइट आंसर होगा हमारा सुपर स्क्रिप्ट करने का काम कंट्रोल प्लस इक्वल टू का है। How can you make the selected character in superscript? अगर आप किसी भी कैरेक्टर को सुपर स्क्रिप्ट में चेंज करना चाहते हैं तो इनमें से किस ऑप्शंस की मदद से करेंगे? तो राइट आंसर होगा control plus shift plus equal button आप प्रेस करके किसी भी कैरेक्टर को सुपर स्क्रिप्ट में चेंज कर सकते हैं। Which key is use to increase left indent? Left indent increase करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? कंट्रोल प्लस एम का। ms word में इसका आप यूज करके देख सकते हैं। How many different document you can open at one time, यानी कि एट अ टाइम एक ही समय में कितने सारे डॉक्यूमेंट को आप ओपन कर सकते हैं अपने computer सिस्टम में। तो पहला ऑप्शन कह रहा है ओनली वन, सिर्फ एक, नो मोर देन टू, यानी कि दो से ज़्यादा नहीं। तीसरा है as many as your task bar can display, यानी कि आपका टास्क बार जो है वो जितने सारे को डिस्प्ले कर सकता है उतना को। या फिर लास्ट ऑप्शन है हमारा as many as your computer memory will hold. तो राइट आंसर हमारा डी नंबर ही होगा, क्योंकि computer मेमोरी हमारा जितने को होल्ड कर सकता है, जितना उसका कैपेसिटी है उतने को ही वो कर सकता है, चाहे वो एक हो या दस बीस जितने भी हो।
Which of the following is the second step in creating a macro? Macro create करने का सेकेंड स्टेप क्या होता है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा D number, give the macro a name. Macro का एक नेम देना सेकेंड स्टेप है। फिर फर्स्ट स्टेप कौन सा होता है ये आप कमेंट में लिख के बताएंगे। Control plus J is used for. Control plus J का हम किस लिए यूज करते हैं? तो ऑलरेडी मैंने आपको एक क्वेश्चन में बताया था, राइट आंसर होगा D number, justify the selected text. जो भी टेक्स्ट आपने सिलेक्ट करके रखा है उसे जस्टिफाई करने के लिए हम कंट्रोल प्लस जे का यूज करते हैं, यानी कि मार्जिन के दोनों साइड से वो बराबर कर देता है हमारे टेक्स्ट को। Which of the following is not a type of page margin? Page margin का इनमें से कौन सा टाइप नहीं है? तो राइट आंसर होगा हमारा डी नंबर, सेंटर। बाकी जो तीन है टॉप, लेफ्ट, राइट, ये सभी पेज मार्जिन में आते हैं। Control plus E use for. Control plus E का हम किस लिए यूज करते हैं? तो डी नंबर करेक्ट आंसर होगा अलाइन सेंटर। सेंटर का शॉर्टकट की होता है control plus E. Which of the following is not on home ribbon? Home ribbon में आपको इनमें से कौन सा ऑप्शंस नहीं मिलेगा? राइट आंसर है हमारा डी नंबर, कॉलम्स। ये आपको नहीं मिलेगा होम टैब में। Control plus O, control plus O का हम किस लिए यूज करते हैं? तो यहाँ पे भी चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा बी नंबर, ओपन डॉक्यूमेंट। जो डॉक्यूमेंट आपने अपने computer सिस्टम में ऑलरेडी सेव करके रखा है उसे ओपन करने के लिए आप कंट्रोल प्लस ओ का यूज करके कर सकते हैं। Which feature do you use to create a newspaper like a document? Newspaper की तरह डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए इनमें से किस ऑप्शंस का हम यूज करते हैं? तो राइट आंसर होगा हमारा बी नंबर, कॉलम्स का। Which enables you to move directly to specific location in a document. फिर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो हमें अलाउ करता है डायरेक्टली वहाँ मूव करने के लिए जहाँ हम अपने डॉक्यूमेंट को ले जाना चाहते हैं या फिर जाना चाहते हैं, ये समझ लीजिए बेसिकली। तो राइट आंसर होगा यहाँ पे बुक मार्क। एग्जाम्पल इसका ये है कि सपोज आपके पास 20 पेज का एक डॉक्यूमेंट है, आप डायरेक्ट जाना चाहते हैं पेज नंबर 6 में, तो वहाँ पे आप बुक मार्क अप्लाई कर दीजिए और जब सेकेंड दिन आप उसे खोलेंगे तो बुक मार्क की मदद से आप डायरेक्टली उस लोकेशन पे यानी कि पेज नंबर 6 पे पहुंच जाएंगे। What is the shortcut key to update formula in a table? किसी भी टेबल में फॉर्मूला अपडेट करने का शॉर्टकट की इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर होगा F9।
To move the cursor page to page of document, अगर आप कर्सर को पेज टू पेज मूव करना चाहते हैं तो इनमें से किस ऑप्शंस की मदद से आप कर सकते हैं? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा third number, both of above. पहला है हमारा कंट्रोल प्लस पेज अप करके आप कर सकते हैं, फिर सेकंड होता है हमारा कंट्रोल प्लस पेज डाउन करके कर सकते हैं। पेज अप से आप ऊपर की ओर जाएंगे और पेज डाउन की मदद से हम नीचे की ओर आएंगे। इन्हीं दोनों ऑप्शंस की मदद से आप अपने कर्सर को पेज टू पेज मूव कर सकते हैं। You can jump to the next column by, अगर आप एक कॉलम से दूसरे कॉलम में जंप करना चाहते हैं तो इनमें से किस ऑप्शंस की मदद से जाएंगे? तो राइट आंसर होगा हमारा यहाँ पे third number, both of above, यानी कि पहला ऑप्शन है press alt plus down arrow, shortcut key की मदद से कर सकते हैं, अल्ट प्लस डाउन एरो की मदद से आप जा सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है हमारे पास clicking with your mouse on the next column, जिस भी कॉलम में आप जाना चाहते हैं माउस से उसमें क्लिक करके भी आप जा सकते हैं। तो दोनों तरीके से आप एक कॉलम से दूसरे कॉलम में जंप कर सकते हैं। Which of the following allows you to paste data multiple times? इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो हमें किस लिए अलाउ करता है किसी भी डेटा को मल्टीपल टाइम पेस्ट करने के लिए? तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा थर्ड नंबर बोथ, यानी कि पहला ऑप्शन से विंडोज क्लिपबोर्ड की मदद से आप इस काम को कर सकते हैं। सेकंड है ऑफिस क्लिपबोर्ड की मदद से भी आप कर सकते हैं किसी भी डेटा को multiple times paste. After typing header text how can you quickly type footer text, यानी कि आपने हेडर तो टाइप कर लिया है, ऐसा कौन सा तरीका है जो तुरंत ही आप जल्दी से फुटर टेक्स्ट के पास आप पहुंच जाएंगे, वहां पे जाके टाइप कर सकते हैं। तो राइट आंसर होगा हमारा third number both of above. पहला ऑप्शन से press page down key and type the text for footer, यानी कि पेज हेडर लिखने के बाद आप पेज डाउन की प्रेस करेंगे तो सीधे फुटर के पास पहुंच जाएंगे, जो भी आप लिखना चाहते हैं वहां पे लिख सकते हैं फुटर में। सेकेंड ऑप्शन से आपका click on switch between header and footer then type, यानी कि हेडर और फुटर के बीच में स्विच करने का जो कमांड होता है उस पर क्लिक करके देन आप फुटर को टाइप कर सकते हैं जो भी आप फुटर में लिखना चाहते हैं। तो ये दो तरीका है कि आपने हेडर लिखने के बाद तुरंत फुटर लिखने का।
Which of the following is not a way to complete a cell entry? इनमें से कौन सा तरीका नहीं है सेल एंट्री कंप्लीट करने का, सेल में कुछ भी लिखने का? तो राइट आंसर होगा हमारा डी नंबर। फोर्थ नंबर है प्रेसिंग स्पेस बार। अगर आप किसी भी सेल में स्पेस स्पेस बटन प्रेस कर रहे हैं तो इससे हमारा वो सेल में कोई भी डेटा एंट्री नहीं हो रही है, कोई तरीका नहीं है किसी भी सेल की एंट्री को कंप्लीट करने का। द नेम बॉक्स, क्वेश्चन को रीड करने से ये नहीं पता चल रहा है कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो ऑप्शंस को रीड कीजिए। यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा हमारा D number, appears to the left of the formula bar, यानी कि जो नेम बॉक्स होता है वो फॉर्मूला बार के लेफ्ट में होता है। क्वेश्चन क्या पूछना चाहता था कि जो नेम बॉक्स होता है वो आपको कहाँ पे मिलेगा, कहाँ पे होता है, तो आंसर हमने फाइंड किया कि फॉर्मूला बार के वो लेफ्ट में होता है। तो एग्जाम में कई सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिन्हें रीड करने के बाद आपको ये नहीं पता चलेगा कि क्वेश्चन क्या पूछना चाहता है, तो उसके ऑप्शंस को आप रीड कीजिएगा, डेफिनेटली आपका डाउट क्लियर होगा कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान दीजिएगा। Comments put in cell are called, किसी भी सेल में अगर हम कमेंट्स को अप्लाई कर देते हैं, पुट कर देते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? करेक्ट आंसर होगा हमारा थर्ड नंबर, सेल टिप कहते हैं उसे। Comments can be added to cells using, किसी भी सेल्स में कमेंट्स को ऐड करने के लिए हम इनमें से किस ऑप्शंस की मदद से करेंगे? तो राइट आंसर होगा हमारा थर्ड नंबर, इंसर्ट में जाना है, then comments. To view a cell comments, अब हमने कमेंट तो अप्लाई कर लिया, जो भी हमने कमेंट अप्लाई किया है उसे व्यू करने के लिए, देखने के लिए आप उसे कैसे देखेंगे? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से करेक्ट आंसर होगा हमारा first number, position the mouse pointer over the cell, यानी कि जिस भी सेल में आपने कमेंट अप्लाई करके रखा है माउस पॉइंटर को जस्ट वहां पे ले जाके आपको छोड़ देना है, क्लिक नहीं करना है। आप अगर छोड़ भी देंगे तो जो भी कमेंट आपने लिखा है वो आपको वहां पे दिखने लगेगा। When the formula bar is active you can see, जब आपका फॉर्मूला बार एक्टिव रहता है तो आप किन किन चीज़ों को देख सकते हैं? तो यहाँ पे चार ऑप्शन से हमारा करेक्ट आंसर होगा D number, all of the above, इन सभी चीज़ों को। फर्स्ट है हमारा द एंटर बटन, सेकेंड है द कैंसल बटन और थर्ड है हमारा द एडिट फॉर्मूला बटन। ये तीनों चीज़ें आपको देखने को मिलेगा तब जब आपका फॉर्मूला बार एक्टिव रहेगा।
To create a formula you can use, अगर आप फॉर्मूला क्रिएट करना चाहते हैं तो इनमें से किसका यूज करेंगे? तो राइट आंसर होगा हमारा third number, value and cell references का यूज करते हैं हम फॉर्मूला क्रिएट करने के लिए। Status indicators are located on the, जो स्टेटस इंडिकेटर होते हैं ये कहाँ पे लोकेटेड होते हैं, इसका हमारे computer सिस्टम में एक्सेल में कहाँ पे प्लेस है? तो राइट आंसर होगा हमारा ए नंबर, फॉर्मूला बार, क्योंकि जो भी हमारा करंट स्टेटस होता है किसी भी सेल का वो फॉर्मूला बार में दिखता है, तो स्टे-, स्टेटस इंडिकेटर जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है, फॉर्मूला बार में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। Excel files have a default file extension of, Excel file का जो डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है वो इनमें से कौन सा है? तो चार ऑप्शन से राइट आंसर हमारा कौन सा होगा? First number X L S, ये एक्सेल का डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है। You can use the format painter multiple times before you turn it off by, आप फॉर्मेट पेंटर को मल्टीपल टाइम्स यूज कर सकते हैं, इसे ऑफ करने के पहले वो किसके द्वारा करेंगे? तो राइट आंसर होगा हमारा first number, double clicking the format painter button. ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, डबल क्लिक करके आप उस पर कर सकते हैं उसे टर्न ऑफ करने के पहले तक। Each Excel file is called a workbook because, हम सभी एक्सेल फाइल को वर्क, वर्कबुक कहते हैं, वो क्यों कहा जाता है, इसका रीज़न क्या है ये आप जान लीजिए। ये क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछेगा, ये क्वेश्चन दिया रहेगा, एक लाइन छोड़ दिया रहेगा, आपको वहां पे लिखना रहेगा। तो राइट आंसर हमारा होगा D number, it contain many sheets including worksheets and chart sheet, इसीलिए हम सभी एक्सेल फाइल को वर्कबुक कहते हैं। You can enter which type of data into worksheet cells, आप एक्सेल के सेल्स में, यानी कि वर्कशीट का मतलब ही है एक्सेल, एक्सेल के सेल्स में किस तरह के डेटा को एंटर कर सकते हैं, टाइप कर सकते हैं। तो राइट आंसर होगा हमारा third number, labels, values and formulas. इन तीनों तरीके के डेटा को आप आराम से एक्सेल के सीट में, सेल्स में टाइप कर सकते हैं। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, without using the mouse और arrow keys, what is the fastest way of getting to cell A one in a spreadsheet. यानी कि एक्सेल में जो रोज और कॉलम इतने सारे होते हैं, आप उनमें से कहीं पे भी हो, कौन सा सबसे फास्ट तरीका है कि आप ए वन सेल में पहुंच जाएंगे? तो राइट आंसर होगा हमारा डी नंबर, प्रेस करना होगा आपको कंट्रोल प्लस होम बटन। जैसे ही आप इसे प्रेस करेंगे तो आप उस सेल सीट में कहीं पे भी हो सीधे ए वन सेल पे पहुंच जाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Interview में इस क्वेश्चन को कई बार पूछा गया है, रिपीट किया जाता है, इसलिए आप पढ़ के जाइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारे Channel को SUBSCRIBE करना ना भूलें।